तो पहाडी जर्णी बूटियों की वीडियों की सेकंड पार्ट में है अब हम सिर्फ शीला जीत की बात करेंगे योगेश जी से पूछेंगे किस तरीके से असली शीला जीत की पहचान की जा सकती है और असली झो शीलाजीत है पहाड में कितनी उनकलता है क्या process होता है और कब निकलता है क्योंकि market में आपको पता ये कितनी मिलावट होती है किसी भी चीज को गूड को या किसी शक्कर को शीलाजीत के नाब से बेज़े जा रहा है तो बात कहते है योगेज जी से योगेज जी आप हमें सबसे पहले तो ये बताईए शिला जी जो असली होती है कितनी अल्टिटूट से निकलती है यह करीब होगा आपका 2500-3000 के आसपास 3000 ilm के पास लगती है कौन से महीने में शिला जी तसली निकलती है अच्छी होती है जब धूप होती है गर्मी ज़दा चरपती है जहें पे निकलना अच्छा होता है अच्छा तो ये काले चारकोल की तरह पहाडों पे फैली होती है फिर उसके बाद ये इसकी हाइड भी अलग पहारों की अच्छा चुली ग्लेशियर का यह जंबा कली सर का अच्छा इसी पिथोरा के रेंज में ही अच्छा ठीक है और इसका आप लोग खुद पहाड पे जाते हैं चट्टानों पे चड़के चड़ना होता है और फिर पत्थर के साथ तूटता है फिर इसका शुद्धी पनाते है जो भोल जाता है पानी में खोल के इसको उसमें डुलवा के पर इसको बनवाना सुरू करते है तो यह शुद्धी गरंड का प्रोसेस आप खुद अपने हाथ से करते हैं अच्छा तो हमें आप इसकी पैचान करने को तरीका बता अगर मानलो किसी ने शीला जीत मा पैचान है उसकी यह पैचान होती है कि इसको आप एक चम्मच में रखके इसको नीचे से आग जला दीजेगा अच्छा अच्छा अगर यह उड़ जाता है दुमें में उड़ जाएगा और इसको फेलेगा नहीं तो वही शीला जीत प्योर होगा और यह काफी गाड़ा भी होती है बहुत फरक है यह काफी कड़वी होती है और जो शीला जीत मार्केट में मिलती है काफी मीठी होती है उसमें गुड़ वगेरा मिला कर किया जाता है आप अगर यही वाली शीला जीत अगर योगेज जी से खरीदना चाते है आप हमसे संपर कर सकते हमारी में आप लोग को दिखाऊंगा थैंक यू